Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
भारत ने किस तारीख तक अनुसूचित अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक यात्री उड़ानों पर प्रतिबंध बढ़ा दिया है? इसका सही जवाब है इकतीस दिसंबर। छब्बीस नवंबर 2020 को डीजीसीए ने ये फैसला लिया है और भारत सरकार ने मौजूदा कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण अनुसूचित अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक यात्री सेवाओं पर इकतीस दिसंबर 2020 तक प्रतिबंध बढ़ाने का निर्णय लिया है। और हालांकि ज़रूरत के मुताबिक चुनिंदा मार्गों पर जो सक्षम प्राधिकारी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अनुसूचित उड़ानों की अनुमति दी जा सकती थी और इस दौरान वंदे भारत मिशन, जैसा कि आप जानते हैं, एक भारत सरकार की तरफ से योजना चलाई जा रही थी, तो उसके तहत जो उड़ानें हैं वो जारी रहेंगी। इससे पहले कोरोना वायरस महामारी के वजह से लागू किए गए जो लॉकडाउन था उसके कारण भारत में दो महीने के अंतराल के बाद 25 मई 2020 को घरेलू उड़ानें, जो यात्री उड़ानें हैं उनको दोबारा शुरू किया गया था। और इससे पहले भारत की विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर तीस नवंबर 2020 तक प्रतिबंध लगाया गया था। अब जो है इसको बढ़ाया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले सवाल की तरफ। भारतीय आईटी उद्योग के जनक के रूप में किसे जाना जाता था और इसका उनका जो है हाल ही में निधन हुआ है, इसके बारे में हमने बात भी करी है। तो एफ सी कोहली जो है इनको जो है भारतीय आईटी उद्योग के जनक के रूप में जाना जाता था। इसके ऊपर एक सवाल ऑलरेडी हम कर चुके हैं, ये एक सवाल और है जो कि दूसरे एंगल से है, इस वजह से हमने यहाँ पर आज शामिल किया है। तो देखिए, फ़कीर चंद्र कोहली को दुनिया के सबसे बड़े आईटी सेवा प्रदाता जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है उसकी स्थापना के साथ भारतीय आईटी क्षेत्र में सतत विकास नेतृत्व करने के लिए भारतीय आईटी उद्योग के जनक के तौर पर जाना जाता है। इनका जन्म 28 फरवरी 1924 को हुआ और पेशावर में हुआ था, जो कि पाकिस्तान में है। कोहली 100 अरब डॉलर की टीसीएस कंपनी के पहले सीईओ थे, जिन्होंने 2002 में कोहली को पद्म भूषण से सम्मानित किया। इसी तरह कोहली को Economics Time for corporate excellence में वर्ष 2002 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया था। उन्हीं के प्रयासों का नतीजा था कि आईबीएम जैसी बड़ी विदेशी कंपनी भारत आई और टाटा आईबीएम ने साथ मिलकर काम किया। सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने भी जो है फ़कीर चंद कोहली की जो मृत्यु हुई है उस पर दुख जताया था। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए।
हमारी वेबसाइट Jagran Josh dot com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
इनमें से कौन सा देश 2020 के लिए फीफा की फाइनल रैंकिंग लिस्ट में सबसे ऊपर है? तो इसका जो सही जवाब है वो है बेल्जियम, ऑप्शन डी। तो देखिए दोस्तों, आपको बताएं 27 नवंबर 2020 को फीफा द्वारा जारी 2020 के लिए अंतरिम रैंकिंग जो सूची में जो है यूरोपीय देश बेल्जियम को शीर्ष स्थान दिया गया है। फ्रांस को दूसरे स्थान पर रखा गया है, जबकि ब्राज़ील को तीसरे स्थान पर और इंग्लैंड के इंग्लैंड को जो है चौथे स्थान पर रखा गया है और पुर्तगाल को पांचवें स्थान पर रखा गया है। फीफा की तरफ से जारी की गई नई रैंकिंग में शीर्ष चार टीमों और कोई असर नहीं पड़ा है और पिछले विश्व कप की उपविजेता टीम क्रोएशिया के जो है हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में हारने के फ़ायदा फाइनल फीफा रैंकिंग जो है 2020 में पुर्तगाल को हुआ। और वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के कारण जो है बंद हुई खेल गतिविधियों में लगभग छः महीने बाद यूरोप में यूएफए नेशंस लीग की फिर से जो है शुरुआत के बाद सितंबर 2020 में अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले फिर से शुरू हो गए। इनका जो है सीधा प्रभाव फीफा की विश्व रैंकिंग पर पड़ा और फीफा रैंकिंग में भारतवर्ष 2018 में 97th रैंक पर था और 2019 में 108वें रैंक पर था और 2020 में 109वें रैंक पर फीफा रैंकिंग पर भारत देश बना हुआ है। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। इनमें से कौन सा देश वर्ष 2020 के लिए फीफा रैंकिंग के शीर्ष 10 देशों में अपनी जगह बनाने में असफल रहा है? इसका सही जवाब है जर्मनी। दोस्तों आपको बताएं कि पिछली बार की जो चैंपियन है जर्मनी 2020 के लिए फीफा रैंकिंग के शीर्ष 10 में जगह बनाने में विफल रही है और इसका कारण ये है कि 2020 के लिए ये 27 नवंबर 2020 को जारी फीफा फाइनल की रैंकिंग लिस्ट में 13वां स्थान मिला है और स्पेन को छठे स्थान पर रखा गया है। इसके बाद जैसा कि मैंने आपको पिछले सवाल में भी बताया, अर्जेंटीना, उरुग्वे, मैक्सिको और इटली हैं। जर्मनी वर्तमान विश्व कप चैंपियन है और साथ ही साथ फुटबॉल खेलों की अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में जर्मनी की टीम सबसे सफल राष्ट्रीय टीमों में से एक है, जिसने वर्ष उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ नब्बे, दो हज़ार चौदह में कुल 4 विश्व कप जीते हैं और वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ छियानबे में कुल 3 यूरोपीय चैंपियनशिप की जीत जीती हैं और पूर्वी जर्मनी की टीम ने वर्ष 1976 में ओलंपिक स्वर्ण पदक भी जीता था। दोस्तों अब उस सवाल पे बढ़ते हैं जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन को कितने साल के लिए विस्तारित कर दिया है? तो इसका सही जवाब है 10 साल। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया है। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन को 10 साल के लिए विस्तारित कर दिया है। इस समझौते, समझौता ज्ञापन पर विस्तार संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच सहयोग के 10वें वर्ष पर किया गया था। भारत और अमेरिका 7 नवंबर 2010 को नई दिल्ली में global centre for nuclear energy GCNEP के साथ सहयोग के संबंध में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर उन्होंने किए थे। अब दोस्तों एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। सवाल है कि ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए गरिमा गृह और नेशनल पोर्टल का उद्घाटन किसने किया? आपके ऑप्शन हैं पीयूष गोयल, नितिन गडकरी, अमित शाह, थावरचंद गहलोत। तो आपको अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिख कर देने हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।